आज हम बनाएंगे सर्दियों के लिए बहुत ही टेस्टी और सेहतमंद लड्डू। अक्सर सर्दी शुरू होते ही कमर में दर्द, घुटनों में दर्द और थकान सा महसूस होना ये आम बात है और ये दर्द से छुटकारा पाने हर घर में अपने अलग-अलग तरीके से लड्डू बनाए जाते हैं। तो आज मैं अपने तरीके से बहुत ही सिंपल, हेल्दी और टेस्टी लड्डू बनाना बताऊंगी। और सर्दियों में बनने वाले लड्डू अक्सर बच्चों को हम ज़बरदस्ती खिलाते हैं, लेकिन आप मेरी ये रेसिपी से लड्डू बनाएंगे तो बच्चे सामने से मांग कर खाएंगे।
जय Jinendra, welcome to my Jain recipe. मैं हूं जीनल। चलिए आज की रेसिपी शुरू करते हैं।
अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करिए और साथ ही बेल आइकन पे ज़रूर क्लिक करिए, उससे मेरी वीडियोस के नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलेगी। सर्दियों के लड्डू बनाने के लिए मैंने यहाँ 250 ग्राम खारेक और 250 ग्राम सूखा खोपरा लिया है। तो खारेक इस तरह सूखी वाली लेनी है और इसमें ऊपर से डंठल हटा लेना है और बीच में से कट लगाकर बीज को भी हटा लेना है। तो देखिए मैंने सारी खारेक को इस तरह छोटे टुकड़ों में कट कर लिया है और सूखा खोपरा भी इस तरह गोले को मैंने तोड़कर छोटे टुकड़ों में कट कर लिया है। खारेक और सूखे खोपरे को हम पहले एक बार हल्के गीले कपड़े से पोंछ कर फिर कट करेंगे। अब इसे हमें ग्राइंड करना है। तो ग्राइंड करने में एक बार ध्यान रखना है कि इस तरह खारेक और खोपरे को दोनों को साथ में ही पीसना है। तो इतनी खारेक और खोपरे को हम दो बैच में ग्राइंड करेंगे। देखिए यहाँ मैंने एक बैच ग्राइंड कर लिया है और इस तरह हल्का दरदरा ग्राइंड किया है। अब इसी तरह हम दूसरे बैच को भी ग्राइंड कर लेंगे। अगर आप सूखा खोपरा और खारेक दोनों को सेपरेट ग्राइंड करेंगे तो अच्छे से ग्राइंड नहीं होगा। तो देखिए मैंने दोनों बैच को अच्छे से ग्राइंड कर लिया है और मिक्स कर लेंगे। अब लड्डू में ऐड करने के लिए मैंने यहाँ आधा कप बादाम, आधा कप काजू, आधा कप अखरोट और दो टेबलस्पून मेलन सीड्स लिए हैं। अब सबसे पहले हम मिक्सचर बाउल में काजू डाल देंगे और साथ में अखरोट भी ऐड कर देंगे। ये दोनों ड्राई फ्रूट हल्के सॉफ्ट होते हैं तो दोनों को साथ में ग्राइंड करेंगे। और देखिए इस तरह हल्के बड़े चंक्स रह जाएंगे तो उसे हम नाइफ़ से कट कर लेंगे और एकदम फाइन पाउडर नहीं करना है। इस तरह हम थोड़े बड़े टुकड़ों में ग्राइंड करेंगे। और मैंने यहाँ बादाम को भी ग्राइंड कर लिया है और दोनों ड्राई फ्रूट को हम सब अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब लड्डू में ऐड करने के लिए मैंने यहाँ 2 कप भरकर मखाना लिया है, जिसे आप lotus seeds भी बोल सकते हो और ये हर किराने की शॉप में आपको आसानी से मिल जाएंगे। मखाना में कैल्शियम, मैग्नीशियम, जिंक, कॉपर की मात्रा भरपूर होती है और डायबिटीज़ को भी कंट्रोल करता है, डाइजेस्टिव सिस्टम को भी इम्प्रूव करता है और कैल्शियम की मात्रा भरपूर होती है, जिससे घुटनों का दर्द और हड्डियों का दर्द से छुटकारा मिलता है। और मखाने को हमें इस तरह कट करके अंदर से चेक कर लेना है, क्योंकि कभी-कभी अंदर से ख़राब हो सकते हैं। अब मखाने को हम बिना घी स्लो फ्लेम पर चम्मच से चलाते हुए रोस्ट करेंगे। तो 3 से 4 मिनट में देखिए इस तरह अच्छे से क्रिस्प हो जाए तब तक हमें रोस्ट करना है। अब गैस बंद करके मखाने को ठंडा कर लेंगे। अब लड्डू में ऐड करने के लिए मैंने यहाँ आधा कप गोंद लिया है और गोंद को भी हम दरदरा ग्राइंड करेंगे। तो देखिए इस तरह हमें दरदरा ग्राइंड करना है। अब ऐड करने के लिए मैंने यहाँ दो टेबलस्पून सौंठ पाउडर और दो टेबलस्पून पिपरी मोड़ पाउडर लिया है और दो कप गेहूँ का आटा लिया है। तो आटे को मैंने छन्नी से छान कर लिया है। अब सबसे पहले हम हैवी बॉटम वाली कढ़ाई को गर्म करने के लिए रख देंगे और इसमें एक कप घी ऐड करेंगे और इस तरह हल्का मेल्ट हो जाए तब हम इसमें दो कप गेहूँ का आटा ऐड कर देंगे और चम्मच से चलाते हुए स्लो फ्लेम पर रोस्ट करेंगे। तो देखिए आटा एक बार अच्छे से घी में मिक्स हो जाए तब हम ज़रूरत लगे तो घी और ऐड करेंगे। तो इसमें मैं और एक कप घी ऐड कर रही हूँ क्योंकि हम इसी में साथ में ड्राई फ्रूट और सारे मसाले इसमें ही रोस्ट करेंगे। तो हमें अलग अलग रोस्ट करने की ज़रूरत नहीं है तो मैंने एक साथ में ही घी ऐड किया है। तो देखिए ये आटा ऐड करने के बाद कंसिस्टेंसी इस तरह पतली रहेगी। तो अभी हमें चम्मच से चलाते हुए स्लो फ्लेम पर आटे को रोस्ट कर लेना है। तो देखिए पाँच से छः मिनट में इस तरह आटा फिफ्टी परसेंट रोस्ट हो जाने के बाद हम थोड़ा थोड़ा गोंद ऐड करेंगे और चम्मच से चलाते रहेंगे, जिससे ये गोंद अच्छे से फूल जाएगा और गैस की फ्लेम स्लो रखेंगे तो गोंद अंदर तक अच्छे से फ्राई हो जाएगा। तो गोंद फ्राई करने वक्त एक चीज़ का ध्यान रखना है कि गोंद में बिल्कुल नमी नहीं होनी चाहिए। अगर नमी है तो आप एक से दो दिन अच्छे से धूप लगाकर फिर ग्राइंड करके यूज़ करेंगे, जिससे गोंद अच्छे से फूलेगा और फ्राई भी हो जाएगा, नहीं तो फिर दांत में चिपकेगा। तो देखिए इस तरह थोड़ा थोड़ा गोंद ऐड करना है और अच्छे से फूल जाने के बाद वापस हम थोड़ा थोड़ा गोंद ऐड करेंगे। एक साथ में गोंद ऐड नहीं करना है, नहीं तो अच्छे से फ्राई करने को नहीं जमेगा। तो एक एक दो दो चम्मच हम गोंद ऐड करेंगे और फ्राई कर लेंगे। तो देखिए यहाँ मैंने सारा गोंद अच्छे से फ्राई कर लिया है। तो सारा गोंद ऐड करने के बाद भी हम दो से तीन मिनट चम्मच से चलाते रहेंगे, जिससे गोंद अच्छे से फ्राई हो जाएगा। अब इसमें जो हमने ड्राई फ्रूट ग्राइंड करके रखे थे वो सारे ड्राई फ्रूट ऐड करेंगे और ड्राई फ्रूट को भी हम स्लो फ्लेम पर चम्मच से चलाते हुए रोस्ट करेंगे। वैसे सारे ड्राई फ्रूट हाईली न्यूट्रिएंट्स है, बादाम में मैग्नीशियम और विटामिन की मात्रा काफ़ी होती है। अखरोट हार्ट को स्ट्रॉन्ग करता है, यानी कोलेस्ट्रॉल लेवल कंट्रोल करता है। हड्डियों के लिए तो बेस्ट है। वैसे सारे ड्राई फ्रूट इम्यूनिटी स्ट्रॉन्ग करने में हेल्प करता है और इस तरह ड्राई फ्रूट रोस्ट करने से शेल्फ लाइफ भी बढ़ जाती है और टेस्ट भी बहुत अच्छा आता है। और इस तरह रोस्ट करने से हमें अलग अलग रोस्ट करके निकालने की ज़रूरत नहीं है। अब इसमें मेलन सीड भी ऐड कर देंगे, जिससे मेलन सीड भी रोस्ट हो जाएँगे। और हम सारी चीज़ इसी सीक्वेंस में ऐड करेंगे, जिससे पहले जो हमने रोस्ट की है वो चीज़ जलेगी भी नहीं और अच्छे से रोस्ट हो जाएगी। अब हमें जो खारेक और खोपरे का पाउडर बनाया था वो हम थोड़ा थोड़ा ऐड करेंगे और एक से दो मिनट के लिए हल्का रोस्ट कर लेंगे। हमें बहुत ज़्यादा रोस्ट करने की ज़रूरत नहीं है। अब जो बचा था वो भी पाउडर ऐड कर देंगे और चम्मच से चलाते हुए अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब इसी स्टेज पर गैस बंद कर देंगे और सारा मिश्रण हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे, क्योंकि कढ़ाई काफ़ी गर्म है तो अच्छे से मिक्स हो जाएगा। अब जो हमने मखाना ग्राइंड करके रखे थे वो भी ऐड कर देंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब ये मिश्रण को मैंने यहाँ एक परात में निकाल लिया है और एक बार अच्छे से मिक्स करेंगे। साथ में हम जो पिपड़ा मोड़ पाउडर और सूंठ पाउडर रखा था वो ऐड कर देंगे और अच्छे से मिक्स करेंगे। अब ये मिश्रण को हम साइड में कर देंगे और कढ़ाई में हम आधा कप घी ऐड करेंगे और घी हल्का गर्म होने के बाद तुरंत हम दो कप बारीक कटा हुआ ऑर्गेनिक गुड़ ऐड करेंगे और स्लो फ्लेम पर चम्मच से चलाते हुए गुड़ को पिघलने देंगे। हमें गुड़ की पाई नहीं बनानी है, सिर्फ गुड़ को पिघलना है। तो इसीलिए गुड़ को बारीक कट करके फिर ऐड किया था, जिससे जल्दी से पिघल जाएगा और गुड़ की पाई हार्ड नहीं होगी। तो देखिए यहाँ सिर्फ तीन से चार मिनट में गुड़ अच्छे से पिघल गया है। तो अब गैस बंद कर देंगे और इसे हम लड्डू वाले मिश्रण में ऐड कर देंगे। तो देखिए सारा गुड़ ऐड करने के बाद चम्मच से हम मिक्स करेंगे, क्योंकि ये काफ़ी गर्म है तो हम तुरंत हाथ नहीं डालेंगे, नहीं तो गुड़ चिपक जाएगा। तो हमें चम्मच से अच्छे से प्रेस करते हुए मिक्स कर लेना है। और इतने लड्डू बनाने के लिए मैंने यहाँ ढाई कप घी का यूज़ किया है। अगर अभी भी मिश्रण आपका ड्राई है तो आप थोड़ा सा घी को गर्म करके आप ऐड कर सकते हो, पर मुझे बिल्कुल ज़रूरत नहीं लग रही है तो मैंने ऐड नहीं किया है। अब चम्मच को हम क्लीन कर लेंगे और एक चम्मच से हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो देखिए यहाँ गुड़ को हमें अच्छे से प्रेस करते हुए मिक्स कर लेना है, जिससे गुड़ सारे मिश्रण में अच्छे से मिक्स हो जाएगा। अब हम हाथ से थोड़ा प्रेस करते हुए चेक कर लेंगे। तो देखिए अच्छे से बाइंडिंग आ रहा है। तो हाथ को हम एक बार क्लीन कर लेंगे और दो हाथ के बीच में थोड़ा-थोड़ा मिश्रण ऐड करेंगे और इस तरह प्रेस करते हुए लड्डू बनाएंगे। तो देखिए लड्डू बनाने वक्त इस तरह दो हाथ से प्रेस करेंगे तो हाथ में थोड़ा घी भी छूटेगा। तो घी एकदम परफेक्ट है। अगर कम लगे तो आप थोड़ा सा घी और भी ऐड कर सकते हो। देखिए इस तरह मीडियम साइज़ के गोल गोल लड्डू बनाएंगे। तो इसी तरह हम सारे लड्डू बनाकर तैयार करेंगे। और लड्डू बनाने वक्त हमें ध्यान रखना है कि ये मिश्रण थोड़ा गर्म रहेगा तभी हम इस तरह गोल गोल लड्डू बना लेंगे। ये मिश्रण थोड़ा ठंडा हो जाएगा तो फिर आपको थोड़ा सा घी और ऐड करना पड़ेगा। तो जब गर्म है तभी हम दो हाथ के बीच में प्रेस करते हुए लड्डू बना लेंगे।
वैसे विंटर में सभी के घर पर खजूर पाक, अड़दिया पाक और methi laddu तो बनाए जाते हैं, पर इस तरह के लड्डू एक बार घर पर ज़रूर ट्राई करना।
तो देखिए इतने मिश्रण में से हम 30 से 35 लड्डू बना सकते हैं। लड्डू को आप एयरटाइट कंटेनर में भर के रख दीजिए, आप एक से डेढ़ महीने तक खा सकते हो। देखिए एक लड्डू मैं आपको तोड़कर दिखा रही हूँ। सर्दियों के बहुत ही टेस्टी लड्डू बनकर तैयार है। वैसे ये लड्डू को आप 12 महीने सुबह रोज़ एक लड्डू खाइए, बहुत ही फ़ायदा करेगा। अगर आपको ये लड्डू की रेसिपी पसंद आए तो अपने फ्रेंड और फैमिली में ज़रूर शेयर करना। बहुत ही हेल्दी रेसिपी है।
Thank you so much for watching.